आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV, ये है प्राइम टाइम। कोरोना महामारी के बीच बाबा रामदेव के एलोपैथी के खिलाफ दिए बयान पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कड़ी आपत्ति जताने के बाद पतंजलि की प्रतिक्रिया सामने आई है। भारतीय चिकित्सा संघ आईएमए ने शनिवार को केंद्र सरकार से मांग की कि अज्ञानता भरी टिप्पणी करने के कथित रूप से लोगों को भ्रमित करने और एलोपैथी दवाओं को मूर्खतापूर्ण विज्ञान बताने के लिए योग गुरु बाबा रामदेव के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। वहीं हरिद्वार स्थित पतंजलि योग पीठ ट्रस्ट ने इस टिप्पणी से इनकार करते हुए इसे गलत बताया। एलोपैथी दवाइयों को लेकर रामदेव के बयान पर दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन डीएमए ने शनिवार को पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। पुलिस को दी गई शिकायत के साथ सौंपे एक बयान में डीएमए ने आरोप लगाया है कि संकट की इस घड़ी में पूरा देश महामारी के खिलाफ लड़ रहा है, अपना और अपने परिवार की जान जोखिम में डाल रहा है, जो संसाधन है उन्हीं के बल पर मुकाबला कर रहा है। बाबा रामदेव ने निजी हित के लिए मेडिकल साइंस यानी चिकित्सा विज्ञान और मेडिकल पेशे, डॉक्टरों और अन्य संबंध पेशे की धज्जियाँ उड़ाई है। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार डीएमए ने दरियागंज थाने में शिकायत दी है। अधिकारी ने बताया कि हमें शिकायत मिली है और जांच की जा रही है। वहीं अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान एम्स और सफदरजंग अस्पताल के रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन ने भी रामदेव के बयान की कड़ी निंदा की है और उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग भी की है। सोशल मीडिया पर वायरल हुए एक वीडियो का हवाला देते हुए आईएमए ने कहा कि रामदेव ने दावा किया है कि एलोपैथी मूर्खतापूर्ण विज्ञान है और भारत के औषधि महानियंत्रक द्वारा कोविड 19 के इलाज के लिए मंजूर की गई रेमडेसिविर, फेविफ्लू और अन्य ऐसी दवाएं बीमारी का इलाज करने में असफल रही है। आईएमए के अनुसार रामदेव ने कहा कि एलोपैथी दवाई लेने के बाद लाखों की संख्या में मरीजों की मौत हुई है। डॉक्टरों की शीर्ष संस्था ने एक बयान में कहा कि रामदेव पर महामारी रोग कानून के तहत मुकदमा चलना चाहिए, क्योंकि अज्ञानता भरे बयान देश के शिक्षित समाज के लिए खतरा है और साथ ही गरीब लोग इसका शिकार हो रहे हैं। आईएमए ने कहा, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन, जो खुद आधुनिक चिकित्सा पद्धति एलोपैथी के डॉक्टर रह चुके हैं और स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रमुख हैं, वे या तो इन सज्जन की चुनौती और आरोप स्वीकार करें और आधुनिक चिकित्सा की अपनी सुविधा भंग कर दे, या ऐसी अवैज्ञानिक बातों से लाखों लोगों को बचाने के लिए उन पर महामारी कानून के तहत मुकदमा दर्ज करें।
आईएमए ने कहा कि उसने रामदेव को कानूनी नोटिस भेजकर लिखित माफी मांगने और बयान वापस लेने को कहा है। विवाद पर प्रतिक्रिया देते हुए पतंजलि योग पीठ ने एक बयान जारी कर टिप्पणी का खंडन किया है और कहा है कि यह स्पष्ट किया गया है कि वीडियो का संपादित किया संस्करण स्वामी जी द्वारा दिए गए संदर्भ से अलग है। आचार्य बालकृष्ण के हस्ताक्षर के जारी बयान के अनुसार महामारी काल में रात दिन कठिन परिश्रम कर रहे डॉक्टरों, मेडिकल स्टाफ का रामदेव पूरा पूरा सम्मान करते हैं। बयान के अनुसार स्वामी जी की आधुनिक विज्ञान और आधुनिक चिकित्सा पद्धति से चिकित्सा करने वालों के खिलाफ कोई गलत मंशा नहीं है। उनके खिलाफ जो भी आरोप लगाया गया है वह गलत और निरर्थक है। आईएमए ने यह भी आरोप लगाया कि रामदेव स्थिति का फायदा उठाने और व्यापक पैमाने पर लोगों के बीच डर तथा आक्रोश पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। आईएमए ने कहा कि वह ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि वह अपनी गैरकानूनी और गैर मान्यता प्राप्त तथाकथित दवाएं बेच सके, लोगों की जान की कीमत पर पैसा कमा सके। आईएमए ने कहा, आईएमए मांग करती है और यह संकल्प लेती है कि अगर मंत्री हर्षवर्धन स्वतः संज्ञान लेते हुए कार्रवाई नहीं कर रहे तो हमें आम आदमी के समक्ष सच्चाई लाने के लिए लोकतांत्रिक माध्यमों का सहारा लेना पड़ेगा और न्याय पाने के लिए न्यायपालिका का दरवाजा खटखटाना पड़ेगा। एम्स के रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन ने कहा, हम चिकित्सा बिरादरी, स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम मोर्चे पर तैनात कर्मियों की ओर से उनके खिलाफ जल्द से जल्द कड़ी कार्रवाई की मांग करते हैं। एसोसिएशन ने कहा कि सरकार को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि झूठी जानकारी फैला रहे हैं, इस तरह की वीडियो पर लगाम लगाई जाए। एसोसिएशन ने यह भी कहा, रामदेव के खिलाफ महामारी अधिनियम 1986 की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया जाना चाहिए। हम उनसे बिना शर्त माफी मांगने की मांग करते हैं। ऐसा न होने पर हम विरोध प्रदर्शन का आह्वान करेंगे। अस्पताल के आरडीएन ने एक बयान में कहा, रामदेव बाबा के बयान को नफरत फैलाने वाला बयान माना जाना चाहिए। हम संबंधित अधिकारियों से उनके खिलाफ महामारी रोग अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज कराने की मांग करते हैं। हम रामदेव से मांग करते हैं कि वह एलोपैथी की प्रैक्टिस करने वालों से बिना शर्त माफी मांगे। आरोप लगाए गए हैं कि रामदेव की तरफ से कोरोना टीका को लेकर भ्रामक और गलत बयान दिए गए हैं। आईएमए की तरफ से मांग की गई है कि योग गुरु बाबा रामदेव के खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज किया जाए।
एलोपैथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है कि पहले।
क्लोरोक्वीन फेल हुई, फिर रेमडेसिविर फेल हो गई, फिर।
उन्होंने एलोपैथी और डॉक्टरों को लेकर भी विवादित बयान दिया है। ऐसे में उनके खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई की मांग की जा रही है। अपनी इन्हीं मांगों को लेकर आईएमए ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक चिट्ठी भी लिखी है। आईएमए और बाबा रामदेव के बीच ये तल्खी लगातार बढ़ती जा रही है। जो विवाद एक व्हाट्सएप ऐप मैसेज के पढ़ने से शुरू हुआ था, वो अब देशद्रोह तक आ पहुँचा है। डॉक्टर इस समय बाबा रामदेव से ना सिर्फ नाराज है, बल्कि उनके बयान को मनोबल गिराने वाला बता रहे हैं। कुछ दिन पहले एक एलोपैथी का मजाक बढ़ाने वाले योग गुरु रामदेव की तरफ से अभ्यास सत्र के दौरान कोरोना वैक्सीन को लेकर भी विवादित बयान दिया गया था। वायरल वीडियो में उनकी तरफ से कहा गया था, तीसरा बोला डॉक्टर बनना है, टर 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 बनना है डॉक्टर। एक हजार डॉक्टर तो अभी कोरोना की डबल वैक्सीन लगाने के बाद मर गए। कितने? एक हजार डॉक्टर। कल का समाचार है। अपने आप को बचा न पाने वाला ये डॉक्टर कैसा, ये कैसी डॉक्टरी। इससे पहले बाबा रामदेव ने व्हाट्सएप पर एक मैसेज को सुनाते हुए एलोपैथी को स्टूपिड और दिवालिया साइंस बताया था। उन्होंने बाद में अपने उस बयान को वापस जरूर लिया, लेकिन विवाद खड़ा हो चुका था। उनके बयान पर आईएमए ने कड़ी आपत्ति दर्ज कराई थी और देश के स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन के तरफ से भी रामदेव से उनका बयान वापस लेने के लिए मांग की गई थी। अब बयान तो वापस हुआ, लेकिन बाबा रामदेव का विवादों में फंसे रहने का सिलसिला अभी भी जारी है। किसी वीडियो में रामदेव को कोरोना वैक्सीन का मजाक बनाते हुए देखा गया, तो किसी वीडियो में उनकी तरफ से कोरोना मरीजों को लेकर भी टिप्पणी की गई। एक वायरल वीडियो में ये कहते हुए सुनाई दिया है कि मरीजों को नहीं पता कि सांस कैसे लेते हैं, इसी वजह से वो ऑक्सीजन की कमी की शिकायत कर रहे हैं, नकारात्मकता फैला रहे हैं। उनके इस बयान पर भी बवाल काटा गया है और उनसे सरकार के कड़े एक्शन की अपील की गई है। अब थोड़ी क्रोनोलॉजी को समझ लेते हैं कि इसी वक्त बाबा रामदेव ने ये बयान क्यों दिया। चारों तरफ हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन की कमी है, दवाइयों की कमी है, अस्पतालों की कमी है, ब्लैक फंगस, उसके बाद वाइट फंगस, अब येलो फंगस भी आ गया है, उनकी दवाई भी नहीं है, मेडिकल सुविधाएँ चौपट है। कई बीजेपी शासित राज्यों में अस्पतालों में जानवर बांधे हुए देखे जा सकते हैं। केंद्रीय हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन को लेकर मोदी तक सब फेल हो चुके हैं। मोदी फेक तो थे ही, अब वो फेल भी हो गए हैं और पीएम केयर फंड भी फ्लॉप हो चुका है। पीएम केयर फंड द्वारा दिए गए वेंटिलेटर और अन्य सामग्री बेकार है। नकली कंपनियों को फायदा पहुँचाने के लिए खरीदे गए वेंटिलेटर एक बड़ा भ्रष्टाचार है। जनता मोदी सरकार से नाराज है और उन्हें लोगों की जान से ज्यादा अपनी और अपनी पार्टी की साख बचाने की फिक्र है। हर मोर्चे पर मोदी फेल होने के बाद इस किरकिरी से बचने के लिए और इन सबसे जनता का ध्यान किसी और जगह भटकाने के लिए बाबा रामदेव को मैदान में उतारा गया है। रामदेव को खिलौना बनाकर मीडिया को हाथ में लेकर अब रामदेव के मुद्दे को बड़ा बनाकर बाकी सभी मुद्दों को दबाने की मोदी सरकार का एक्शन प्लान जो है वो बिल्कुल तैयार है, जिसमें बाबा रामदेव, भगोड़ा मेहुल चौकसी इत्यादि मुद्दों की सरकारी टूल किट बिल्कुल तैयार है। आप रामदेव, मेहुल चौकसी में उलझे रहे और वो मीडिया की गंगा में नहाकर अपने पाप धोते रहे। बाकी आप सब समझदार हैं। सरकार मेहरबान तो बाबा महान, ये कुछ भी बोल सकता है। ये राम राज्य है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV, ये है प्राइम टाइम।